हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Gyaan plus पर। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग इलाहाबाद हाई कोर्ट ने एक बड़ा आदेश जारी किया है यूपी ट्रिपल एस में एक भर्ती से संबंधित। अब अभ्यर्थियों को नहीं किया जा सकेगा डिबार, इस वजह से किया गया था अभ्यर्थियों को डिबार। वीडियो की भर्ती में आयोग ने किया था डिबार। तो चलिए देख लेते हैं क्या है पूरी खबर। ओएमआर सीट में गड़बड़ी ना मिलने पर डिबार करने का आदेश रद्द, वीडियो भर्ती 2018 से संबंधित खबर है। चलिए खबर को हम विस्तार से देखते हैं। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब तथा बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे आप खबर को देख सकते हैं। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने ग्राम विकास अधिकारी भर्ती परीक्षा में शामिल अभ्यर्थी को ओएमआर सीट में गड़बड़ी ना पाए जाने पर उसे तीन साल के लिए परीक्षा में बैठने से डिबार करने का आदेश रद्द कर दिया है। मगर कोर्ट ने मामले की जांच कर रही एसआईटी को अपनी जांच जारी रखने के लिए कहा है। एसटीएफ की जांच में क्लीन चिट मिलने के बाद ही अभ्यर्थी का परिणाम जारी किया जाएगा। यह आदेश न्यायमूर्ति विवेक अग्रवाल ने अभिजीत सिंह की याचिका को निस्तारित करते हुए दिया है। याची उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा आयोजित ग्राम पंचायत अधिकारी, ग्राम विकास अधिकारी, समाज कल्याण पर्यवेक्षक पद की परीक्षा में शामिल हुआ था। उसकी मूल ओएमआर सीट व ट्रेजरी में रखी कार्बन सीट में अंतर होने पर लखनऊ के विभूति खंड थाने में एफआईआर दर्ज कराई गई थी, जिसकी जांच एसटीएफ कर रही है। इस आधार पर याची को तीन वर्ष के लिए आयोग की परीक्षाओं में बैठने से रोक दिया गया है। इसके खिलाफ हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की गई थी। तो भर्ती में याची की मूल कार्बन ओएमआर सीट में अंतर नहीं होने पर उसे डिबार करने का आदेश रद्द कर दिया है। कोर्ट ने यह आदेश उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के सचिव आशुतोष मोहन अग्निहोत्री की रिपोर्ट मिलने के बाद दिया है। कहा कि एसटीएफ जांच में यदि याची को क्लीन चिट मिलती है तो भविष्य में उसका परिणाम घोषित किया जाएगा। कोर्ट ने एसटीएफ जांच जारी करने का आदेश जारी रखने का आदेश दिया है। न्यायमूर्ति विवेक अग्रवाल ने अभिजीत सिंह की याचिका को निस्तारित हुए करते हुए कहा है, याचिका अधिवक्ता ए ए एम ए सिद्दीकी की बहस उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने 30 मई 2018 को ग्राम विकास अधिकारी, ग्राम पंचायत अधिकारी, समाज कल्याण पर्यवेक्षक की भर्ती निकाली थी। याची भी परीक्षा में बैठा था, लेकिन मूल ओएमआर सीट व ट्रेजरी में रखी कार्बन सीट में अंतर होने पर याची के खिलाफ लखनऊ में एफआईआर दर्ज कराई थी। इसकी जांच एसटीएफ कर रही थी है।
जिसके आधार पर याची को तीन वर्ष के लिए आयोग की परीक्षाओं में बैठने से रोक लगा दी गई थी। तो ये एक बड़ा मामला है किसी भी अभ्यर्थी के लिए कि यदि उसके द्वारा हेरफेर नहीं की जाती है और कहीं बीच में कुछ गड़बड़ी हो गई, उसने कुछ ऐसा किया भी नहीं, उसका कुछ इंटेंशन नहीं है, तो इस प्रकार से यदि आप किसी को डिबार करते हैं तो उसके भविष्य के साथ आप खेलते हैं, साथ ही उसके परिवार के भविष्य के साथ भी खेलते हैं कि जो कि अभ्यर्थी सिलेक्टेड बंदा है उसको आप बाहर कर देते हैं। बाहर करने की बात छोड़िए, अगर ये आप बाहर कर देते हैं तो वो अगली परीक्षाओं में बैठ सकता है, लेकिन आप उसे डिबार कर देते हैं मतलब वो तीन साल तक कहीं भी किसी भी परीक्षा में नहीं बैठ सकता है। तो ये किसी भी भविष्य के लिए एक भविष्य के साथ एक बड़ा खिलवाड़ है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग हालांकि इस तरह के खिलवाड़ करने में माहिर है। वो ना सिर्फ चार चार पाँच पाँच साल भर्तियां लटकाता है, बल्कि उसके अभ्यर्थियों के भविष्य के साथ कोई मतलब नहीं है। वो अपना काम करते हैं, अपने काम बनता, भाड़ में जाए जनता वाला इनका हाल है। तो ये रही आप सभी के लिए अपडेट। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।